एवरीवन, आज मैं एक ही बैटर से तीन तरह की डिशेस बता रही हूँ। तो जिसमें सबसे पहले तो इडली वाला बैटर तैयार करना है, तो उसमें मैंने चावल, उड़द की दाल और मेथी दाना डाला है। वो भी हेल्प करता है फर्मेंटेशन से, उसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। और इसको पीस के मैंने पहले तो सोक किया था पाँच छः घंटे, फिर पीसने के बाद ओवरनाइट रखा है और ये फर्मेंटेड बैटर तैयार हो गया है। उसमें मैंने थोड़ा सा सॉल्ट मिलाया है, वेजीज़ अपने चॉइस की, तो मैंने इसमें कैरेट, कैप्सिकम, बीन्स, धनिया, मिर्चा ये सब डाला है और एक उसको हल्के हाथ से मिक्स करना है। ये बैटर मैं इडली वाले सांचे में, जिसमें ऑलरेडी ऑयलिंग करी हुई है, ग्रीजिंग करी है, उस पर रख के स्टीमर में रखूँगी। तो स्टीमर में मैंने पानी रख दिया है, इडली हमारी उधर बन रही है। दूसरा इसका जो डिश रेसिपी मैं बता रही हूँ वो कि सेम, क्योंकि इसमें सारी वेजीज़ हैं तो इसको जो है हम डोसे की तरह या utpam की तरह आप बना सकते हो। तो इसको मैंने सबसे पहले नॉर्मल तवे पे किया है, तो उसको dosa बनाने से पहले इसको सीज़न किया है तवे को, तो उस पर चिपकता नहीं है। आप देख सकते हैं बड़े आराम से इसमें निकल जा रहा है। और अगर आपसे नहीं बन रहा है तो आप नॉन स्टिक पैन यूज़ करिए या तवा यूज़ करिए, बहुत अच्छे से उस पर भी बनता है। तो ये कि फुल मील रेसिपी ये भी हमारी तैयार हो गई। को आप नॉर्मल डोसे की तरह भी बना सकते हैं, सिंगल लेयर बना के बिना वेजीज़ के और उसमें स्टफिंग करके, या ऑलरेडी इसमें सारी वेजिटेबल्स डाल के उपमा स्टाइल, utpam स्टाइल में, तो दोनों अच्छे लगते हैं। और सिंपल ये है क्योंकि इसमें हमें आपको अलग से कोई तैयारी नहीं करनी है सब्ज़ी बनाने के लिए, आलू उबालो ये करो। तो ये बहुत ही टेस्टी बना है। चटनी के साथ इसको आप सर्व करिए या सांभर के साथ सर्व करिए। तो मैंने सुबह नाश्ते में बनाया था तो मैंने इसके साथ चटनी ही रखी है। और ये हमारी इडली भी तैयार है और इडली भी बहुत बढ़िया बन के आई है। सॉल्ट इसमें है ऑलरेडी और वेजीज़ है। सॉल्ट थोड़ा कम डाला था क्योंकि चटनी में भी रहता है, तो जो वेजीज़ के साथ बन रहा है ये बहुत टेस्टी लगता है। इडली जब भी बनानी हो तो घर में फर्मेंट करके बनाइए, बहुत टेस्टी बनती है। इसमें जो राइस यूज़ होता है नॉर्मली थोड़ा छोटे साइज़ में मोटे वाले वो यूज़ करते हैं लोग। मेरे पास अभी नहीं अवेलेबल था तो मैंने नॉर्मल बड़े राइस को ही जो घर में खाना चावल यूज़ होता है उसी से बनाया था, बट उससे भी बहुत अच्छा बन के आया है। थर्ड रेसिपी में आप इडली को फ्राई कर लीजिए, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो अगर ये ओवरऑल वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.